हनमान जी को इस रामायन के जो मंचन हो रहा था ना तो हनमान जी को जड़ी बुट्टी लेने के लिए जाना था तो उन्हों ने ड्रोन पर अर्बार जी को बेजा इसलिए यह भ्यान हमारे नवजवानों में इनोवेशन कल्चर को बढ़ावाई देने के दिसा में एक स्वागत योग्य कदम है फ्रेंड्स बीते कुछ वर्षों में भारत की सबसे महत्वपूर्ण सकसे स्टोरीज में हमारा स्टार्ट अप एको सिस्टिम भी एक बहुत महत्वपूर्थ थान ले चुका है तो यहां स्टार्ट अप वाले क्या कर रहे हैं बहुत कम समय में हमने यूनिकॉंस की सेंचुरी लगाई है और हम दुनिया के टॉप थ्री स्टार्ट अप एको सिस्टिम में से एक बने हैं कि दो हजार चौदा में हमारे पास कि मैं दो हजार चौदा क्यों कह रहा हूं पता है ना कि वो तारिक नहीं है एक बदलाव है कि दो हजार चौदा के पहले भारत के पास कुछ हंड्रेड्स स्टार्ट अप से कुछ हंड्रेड्स लेकिन अभी यह संख्या एक लाख के आस पास पहुँच गई है यह भी बहुत अच्छा है कि स्टार्ट अप को मेंटर और एंकरेज करने के लिए इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस ने एस्पायर प्रोग्रेम की शुरुवात की है मुझे विश्वात है कि आपका एक अदम भारत के युवाओं के बहुत मदद करेगा लेकिन साथियों इस पड़ाओ पर हमें ये भी आद रखना होगा कि हम कितना दूर आये हैं और इतना दूर की इन परिस्टियों के बाद आये हैं आप दस बारा साल पहले के मोबाइल फोन को याद करिए तब आउटडेटेड फोन की स्क्रीन गड़ी-गड़ी हैंग हो जाती थी ऐसा ही होता था ना जर बताईए ना चाहे आप स्क्रीन को कितना भी स्वाइप कर ले चाहे इतने भी बटन दबा ले असर कुछ होता ही नहीं था बराबर है ना और ऐसी ही स्थित्यू समय सरकार की भी थी उस समय भारत की अर्थ ववस्ता का या कहें या तब की सरकार ही यह हैंग हो गए वाले मोड में थी और हालत तो इतना बिगड़ चुका था रिस्टार्ट करने से कोई फाइदा नहीं था बैटरी चार्ज करने से भी फाइदा नहीं था बैटरी बदलने से भी फाइदा नहीं था 2014 में लोगों ने ऐसे आउटडेटेड फोन को छोड़ दिया और अब हमें हमें सेवा करने का उसर दिया इस बदलाव से क्या हुआ है वो भी साप दिखता है उस समय हम हम मोबाइल फोन के इंपोर्टर थे आज हम मोबाइल फोन के एक्सपोर्टर है तब मोबाइल मैनिफेक्टिरिंग में हमारी प्रेजंस ना के बराबर थी लेकिन आज हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मोबाइल मैनिफेक्टिरर है तब इलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्टिरिंग के लिए कोई क्लियर वीजन नहीं था आज हम इलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्टिरिंग में करीब दो लाग करोड रुप्य का एक्सपोर्ट कर रहे हैं आपने देखा है कि गूगल ने भी हाली में ये गोशना की है कि वो अपने पिक्सल फोन्स भारत में बनाएगा सेमसंग के फोल्ड फायू और एपल के आईफॉन फिप्पिन पहले ही भारत में बनना शुरू हो गया है आज हम सब को इस पर घर्व है कि पूरी दुनिया मेड इन इंडिया फोन्स का इस्तेमाल कर रही है साथियों आज जरूरत है कि हम मोबाइल और इलेक्ट्रोनिक मेनुफेक्ट्रिन में अपनी सभलता को और आगे बढ़ाएं टैक इको सिस्टिम में हार्डवेर और सॉप्प्वेर दोनों की सभलता के लिए जरूरी है कि हम भारत में स्ट्रॉंग सेमी कंड़क्टर मेनुफेक्टरिंग सेक्टर का निर्मान करें सेमी कंड़क्टर के डेवलोप्मेंट के लिए सरकार ने पहले ही करीब 80,000 करोड रुपीज की PLI स्किम चलाई है आज विश्वभर की सेमी कंड़क्टर कंपनिया भारतिये कंपनियों के साथ मिलकर सेमी कंड़क्टर एसेंबली और टेस्टिंग फसिलिटिज में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है भारत का सेमी कंड़क्टर मिशन शिर्फ अपनी डोमेस्टिक निमानी नहीं दुनिया की जरूरत पूरी करने के विजन पर आगे बढ़ रहा है साथियों विकासिल देश से विख्षित देश होने के सफर को अगर कोई और तेज करता है तो वो है टेक्नालोजी जादी आपड़ों को आमों वीडियो टी भालो लागिला तेबे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करीबाको जमा भी भूलों तो नहीं झालोजे के से विकासिले घुरा डवस्जी टूलों को आमों को